आज इसलाम लेकुन दोस्तो इंडेक्शन का पॉर्ट वन हमने लास्ट टाइम पड़ा था तो इंडेक्शन का पॉर्ट टू शुरू करते हैं और अज चुलिए लेटब्टॉप की स्क्रीन पे चलते हैं यह देहि纖े सेलf इंड़ेक्शन हम पढ़ रहे थे लास्ट टाइम हमने सेलf इंड़ेक्शन पे खतम किया था तो सेलf induction के characteristics क्या होते हैं? यहां से हम ये वीडियो शुरू करते हैं. इस और दा characteristics of self induction, यानि self induction के क्या खासियतें क्या हैं? Number one, any coil will induce a voltage in itself whenever its current value changes. किएता है किसी भी coil में voltage पैदा हो जाएंगे, जब भी उसकी current value change होती है. या जैसे दो एंपियर थी, दो एंपियर से चार एंपियर हो जाएगी तो ये जो है induction ये बढ़ जाएगी. Because current controls the size and strength हाथा फिल्ड केता है, क्यूंके current जो है, ये magnetic field का size और उसकी strength जो है, determine करता है. दूसरा, when the current is increasing, field expanding, कहता है, जब current increase हो रहा होता है, field expand हो रहा होता है, या नि बढ़ रहा होता है. The induced EMF opposes current flow. Induced EMF होती है, वो current flow को impose करती है. यह हम पहले पढ़ चुके हैं. When the current is decreasing, यानि field जो है, वो contract हो रहा होता है, तो EMF जो है, वो induced EMF aids the current flow. EMF जो है, पैदा होती है, वो original current flow को aid करती है, उसको help करती है, उसको support करती है, तो इस तरीके से, वो current भढ़ जाता है, यानि voltage भढ़ते हैं. तो यह था self-induction के characteristics. Pulsating current, pulsating current क्या होता है, पहले तो इसको देखते हैं. So far, current has been understood as a steady flow of electrons, यानि, बिलकुल steady current से मतलब है, एक जैसा current, बिलकुल एक ही direction में, अगर एलक्टरोंस का flow जो होता है, उसको हम steady current कहते हैं, दूसरे लफ़जों में इसको DC current भी कहते हैं. apply a voltage, its pulses are steady, बगए DC voltage किये जाते हैं, तो वो steady pulses पैदा होती है, यानि steady pulses अकर दिये जाएं, तो voltage जो है, उसको इस तरीक के नीचे आप देखें, यह figure a को, यहां से हम voltage rise होते हैं, यहां peak तक जाते हैं, और फिर यह fall होना शुरू हो जाते हैं, फिर यह peak तक जाते हैं, फिर यह fall होना शुरू हो जाते हैं, यह symmetrical हैं, symmetrical हैं, यानि steady हैं, तो इसन को हम कहेंगे pulsating DC, लेकर steady pulsating है, लेकर दूसरा यहां देखें, यह दूसरी figure जो है figure B, इसके साथ यह लिखा हुआ, surges, यानि एक crunch flow increase होता है, फिर बिलकुल थोड़ा सा आ जाता है, फिर increase होता है, तो यह symmetrical नहीं है, एक जैसा नहीं है, pulses एक जैसी नहीं है, इसको कहते हैं, surges, लेकर यह भी pulsating DC हैं, यह भी pulsating DC हैं, इसको हम DC pulsating कहेंगे, क्योंकि यह एक की direction में है, दूसरी तरफ अगर आप देखें, यह pulsating DC है, यह कोईल है, यह हमने switch लगाया है, जैसे switch को on करेंगे, तो यह हां पर इसको field बनेंगा, और फिर यह field खतम हो जाएगा, आस्ता आस्ता जैसे ही हम इस cr seconds को बनद करेंगे, तो आस्ता आस्ता यह field खतम हो जाएगा यहाँ से हमने current को यहां सेowin, क्रण पर स्विछ को जी को खिए, आस्ता आस्ता यह field बढ़ा यहां तक तक पीक तक चला गया, फिर switch को हमने open कर दिया, यह field आस्ता 横्लाप्स हो गया, यहां तक बिल्क것 zerna हो गया फिर हमने switch को on कर दिया यानि close कर दिया, फिर आस्ता आस्ता यह देहें kun mrnt भड़ता गया field भी बड़ता गया, यहां जा कर हमने switch को off कर दिया, यह current भी कमोना शुरू हो गया field भी कमोना शुरू हो गया यानि contract हो गया collapse हो गया field आगे चलते हैं ignition coil आफ आटो यह आपने देखा होगा अगर यह एक primary coil है यह वाली इस तरफ यहां तक आती है यह इसके turn है यह एक secondary coil है जिसको एक end जो है इसी primary और secondary का आपस में common किया हुआ यहां से हम थोड़े से voltage देते हैं 12 voltage देते हैं और यहां से बहुत high voltage हम ले लेते हैं जिससे आप गाड़ी का ignition पैदा होता है तो यह क्योंकर pulses में होता है जैसे हम यहां pulse देते हैं तो यह pulse step up होगे आपने देखी होंगी यहां फिर वो शो कर रहा है कि यह DC current जो है increasing current increases opposite induced EMF यानी increasing current जो है यहां से current increase हो रहा है flux increase हो रहा है यहां जाके फिर flux decrease होना शुरू हो जाता है लेकिन यहां से यहां तक की बात पहले sentence में कर रहा है hence reducing resultant applied voltage काता है यह opposite क्यूंकि steady जिस वक्त किसी भी कॉयल को आप देंगे voltage तो उसका जो reactance जो है की inductance जो है कॉयल की वो जो है वो अपोज करती है current को और यह applied voltage को कम कर देती है लेकिन दूसरी शकल में decreasing current increases adding यानी in-face induced EMF applied voltage और induced EMF in-face अगर हो जाए तो voltage जाहरा भड़ जाते हैं यानी applied voltage जो है उसको help out करते हैं यह alternating current अभी तक हम DC current की बात कर रहे थे alternating current की तरफ अगर हम बात करें तो direct current either pulsating or regular is a one way flow of electrons यह है DC की definition लेकन a two way flow of electrons a current which first flows in one direction and then reverses and flows in the opposite direction is called alternating current यानी पहले वो एक direction में flow करता है फिर वो reverse हो जाती है direction तो इसको हम alternating current कहते हैं यह two way direction में flow करता है जबके DC यह pulsating DC one way flow करते हैं alternating current voltage cannot be obtained directly from batteries कहता है AC current जो है या AC voltage जो है वो बैटरी से हासल नहीं किये जा सकते हैं but usually originates in a special kind of generator कहता है special generator से यह पैदा होते है AC voltage और इसको हम alternator कहते हैं यानी AC जो voltage पैदा करता है generator उसको alternator कहते हैं तो यह देखिए यह AC का एक cycle है यहां से शुरू किया हम यहां तक peak तक गया फिर यह 0 तक आ गया जीरो से फिर यह negative cycle शुरू हो गया और negative peak तक गया और फिर यह 0 तक आ गया यहां से फिर यह positive की तरफ चला जाएगा तो यहां से लेकर एक positive peak एक negative peak यह यह एक cycle कहलाता है यहां से लेकर यहां तक यह देखें यह नीच यह इसने शो किया है एक cycle one cycle और यह negative cycle है यह positive cycle है इस पूरे को हम एक cycle कहेंगे तो AC देख लिए आपने यानि true way direction में जो क्रांट फिलो होता है उसको alternating क्रांट कहते हैं एक cycle यह होता है जिसमें एक पूरा cycle यानि 360 degree जो है इसकी value of the AC या एक positive peak एक negative peak दोनों तरफ zeros यह मिल जाएं तो इसको हम एक cycle कहते है frequency क्या होती है यह cycle एक second में कितने होते है एक second में जितने cycle होंगे उसको हम frequency कहेंगे यह घरों में हमारे पास जो बिजली आती है आम तो पर यह 50 हर्ट होती है 50 cycle होती है alternating crown is constantly changing value alternating crown अगर आप देखें यह value constantly change हो रही है देखें ऊपर जा रहा है लेकिन value भी चेंज हो रही है यह देखें यह voltage है यह negative voltage हें यह positive voltage हैं जैसे जैसे उपर साइकल जा रहा है वोल्टेज की वैल्यू चेंज हो रही है यहां तक जाते जाते हैं यह 60 वोल्ट तक पहुंच गई है तो यह कहता है कॉंस्टेंटली चेंज हो रही है और डिरेक्शन भी उसकी चेंज हो जाती है थोड़े देर के बाद वो पॉजिटिव से नेगेटिव साइकल में चला जाता है अगर आप किसी कॉईल को यह एसी दे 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 तो देखें यहां से यहां से फील्ड बढ़ेगा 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 और फिर पिक तक चला जाएगा फिर यह आस्ता आस्ता काम होना शुरू हो जाएगा जाएगा और फिर अपोजेट डिरेक्शन में चला जाने जाने का इसका मतलब यह है कि ada इंड़क्शन क्लिए हमें DC को ओन अफ करने की धरूरत नहीं है DC noite को अफ करना पड़ता था AC में किसी चीज़ का on have नहीं करना पड़ेगा और यह खुद बाखुद ही मुसलसल फिल्ड जो है वो चेंज हो रहा होगा डिरेक्शन अपनी चेंज कर रहा होगा तो ये इससे इंड़क्शन, म्यूच्वल इंड़क्शन बहुत अच्छी होगी अगर हम दो कोईलें आपस में रख लें एक को प्रेमरी कहें एक को सेकंडरी कहें जैसे ट्रांसफारमर में होता है वो कहता है अगर प्रेमरी को हमें एक सी साइकल दें तो सेकंडरी में भी बिल्कुल हमें एक सी साइकल ही मिलेगा इसकी एक मिसाल ट्रांसफार्मर की mutual induction है इसी तरीके से in self induction AC produces a continuous voltage the induced voltage opposes the applied and some coils are designed so that the aim of self induction is strong enough to almost completely stop current flow कहता है किसी coil को अगर दें तो बाद उकात coil की अगर induction इतनी ज्यादा है कि बाद वकात वो current flow होने ही नहीं देती मिसाल के तोर पर अगर बहुत भरीक टरन के बहुत ज्यादा infinite turns दिये हुए हो और एक coil बनी हो यह बहुत बड़ी तो आप उसमें वोल्ट ही दें भी 220 वोल्ट तो उसमें से कोई current flow नहीं होता उसके वज़ा यह होती है कि उसका जो opposite current flow वो करती है वो बहुत हाई होती है और वो current flow totally stop कर देती है आगे चलते हैं समरी इस वीडियो की जो हमने शुरू किया था इसकी समरी पे चलते हैं हमने क्या पढ़ा इसमें हमने direction current direction पढ़ी है AC की भी और DC की भी current status पढ़ा है DC steady current, DC pulsating current और AC current फिर magnetic field पढ़ा है हमने DC में कैसे होता है pulsating DC में कैसे होता है और AC में कैसे होता है फिर mutual induction transformers की मिसाल मैंने दी थी primary winding होती है, secondary winding होती है primary में अगर आप voltage दें mutually induced होके secondary में बिलकुल वही voltage जो हमें मिल जाते है self induction, EMF induction in the same coil यानि एक ही coil है तो उसी के अंदर अगर उसके अन आफ करेंगे उसकी primary के voltage तो उसमें, उसी के अंदर जो है, वो self induction होती रहेगी और वो field जो है, जैसे ही आप switch break break करेंगे, तो उसके अंदर field भी opposite direction में पहला होगा यानि इसका मतलब यह है यहां पर एक चीज clarify कर दूँ, एक coil को जिस वक्त आप voltage देते हैं, अगर आप AC voltage देंगे, तो field खुद बहुद reverse होगा, लेकिन अगर आप DC voltage देंगे, तो उसको on-off करना पड़ेगा आपको, तो DC AC को on-off करके भी आप field contract पैदा कर सकते हैं, और उसको collapse कर सकते हैं, लेकिन AC को directly अगर आप दे देंगे, तो field increase भी होगा, decrease भी होगा, opposite direction में भी जाएगा, तो इसलिए इस वी की mutual induction AC के बहुत अच्छी होती है तो यह आज की video यहीं तक, इन्शालला electro engineer की तरफ से अगला topic जो है, हम generator का शूरू करेंगे, उमीद है आप enjoy कर रहे होंगे और video को समझ रहे होंगे, इस topics को आप अच्छे तरीके से जान भी रहे होंगे यही इस channel का मकसद है कि इलम को फैलाया जाए, दूसरों तक इस तो इलम को पहुँचाया जाए ताके दूसरे लोग भी इस से फायदा उठा सके आज तक, अभी तक उमीद है आपने इस channel को सब्सक्राइब तो करी दिया होगा लेकिन अगर अभी तक नहीं किया तो ब्राय मेरबनी अभी कर लें और लाइक भी करें और शेर भी करें दूसरे ताके इलम को फैलाया जा सके इलम को फैलाना चाहिए जितने मक्सिमम लोग इस से benefit हासल कर सके उतना ही अच्छा है इलम को फैलाना आप सबक भी जम्मेदारी है और मेरी भी जम्मेदारी है